गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं डॉक्टर SEETA KUMARI CHAUBEY, मनोविज्ञान विभाग, Marwari College Ranchi. बच्चों, आज मैं क्लास ट्वेल्व क्लास के बच्चों के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। और पिछले क्लास में मैंने बुद्धि की परिभाषा आपको बताई, बताया था और आज मैं आप लोगों को कुछ और ही बता रही हूँ। पिछले क्लास में मैंने बुद्धि का परिभाषा और स्वरूप के बारे में बताई और आज मैं आपको बुद्धि को कैसे मापा जाता है, उनकी कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं, उसके बारे में मैं आपको बता रही हूँ। देखिए, सबसे पहले बुद्धि को मापना इतना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे मनोवैज्ञानिकों ने बुद्धि को मापने के लिए कुछ तरीकों का उपाय किया है और मैं मापने का प्रयास किया है, जिसे मैं आपको आज इस वीडियो के द्वारा मैं आपको बता रही हूँ। देखिए, मापने की सबसे पहली विधि है मनोवैज्ञानिक परीक्षण। ये हम लोग क्या करते हैं, बुद्धि को मापने के लिए ये, ये परीक्षण करते हैं। अब इस परीक्षण में देखिए कि क्या होता है। मनोवैज्ञानिक परीक्षण मतलब साइकोलॉजिकल टेस्ट में मनोवैज्ञानिक परीक्षण का क्रियान्वयन करके व्यक्ति के मानसिक गुण, उसको जो मेंटल एट्रीब्यूट्स होते हैं, व्यक्ति के मानसिक गुणों के का, को मापा जाता है। मनोवैज्ञानिक परीक्षण से तात्पर्य व्यक्ति के मनोवैज्ञानिक या मानसिक गुणों तथा व्यवहारों का एक वस्तुनिष्ठ एवं मानकीकृत माप से होता है। व्यक्ति की बुद्धि, अभिवृत्ति, व्यक्तित्व मापने के लिए ऐसे बहुत सारे मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का निर्माण किया गया है, जिसका सफलतापूर्वक प्रयोग किया जा रहा है, है ना। इन मनोवैज्ञानिकों का परीक्षण, परीक्षणों का उपयोग नैदानिक मनोविज्ञान मतलब क्लिनिकल साइकोलॉजी, शिक्षा मनोविज्ञान, एजुकेशनल साइकोलॉजी, औद्योगिक एवं संगठनात्मक मनोविज्ञान, इंडस्ट्रियल एंड ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी तथा परामर्श मनोविज्ञान, काउंसलिंग साइकोलॉजी की तुलना में अधिक किया जाता है। आजकल काउंसलिंग का उपयोग बहुत ही अधिक हो गया है, मतलब कि परामर्श मनोविज्ञान का उपयोग बहुत ही अधिक होने लगा है। ये हर क्षेत्र में इसका उपयोग किया जाता है, मतलब कि जैसे स्कूल है, कॉलेज है, लाइब्रेरी है, उद्योग है, व्यवसाय है, शिक्षा जगत है, छोटे-छोटे बच्चे जो एडल्ट हैं और टीनेजर के हैं, उन सभी बच्चों को परामर्श की काफ़ी आवश्यकता हो गई है। आज के परिप्रेक्ष्य में, आज के नए युग के परिप्रेक्ष्य में बच्चों का ये परामर्श मनोविज्ञान बहुत ही एक महत्वपूर्ण मनोविज्ञान के रूप में उभरा है, जिसके, जिससे हम लोग क्या करते हैं, बच्चों को परामर्श देते हैं कि बच्चे कहीं गलत रास्ते में ना जाएं, या यदि वो गलत रास्ते में चले गए हैं या किसी भी तरह का उनको मानसिक प्रॉब्लम हो रहा है या रास्ता भटक रहे हैं, तो उनको करने के लिए यह, ये काउंसलिंग की आवश्यकता होती है। तो इस काउंसलिंग साइकोलॉजी की, आ, की आवश्यकता और उपयोग आजकल बहुत अधिक बढ़ गया है, इसका डिमांड बहुत ही अधिक होने लगा है। ठीक है, इस विधि के द्वारा हम बच्चों के, व्यक्ति के को परामर्श दे करके उन्हें हम अपने रोज़ के जीवन के मर्रा के काम, कामों के लिए हम लोग प्रेरित करते हैं और उनको सही रास्ते पर लाते हैं। मतलब उनका जीवन यापन सही ढंग से होता है। अब देखिए, दूसरा है प्रेक्षण विधि, जिसको हम लोग ऑब्जर्वेशन विधि कहते हैं। इसको मैं अभी आपको शॉर्ट में बता रही हूँ कि ऑब्जर्वेशन विधि क्या होता है। मनोवैज्ञानिकों के बीच प्रेक्षण विधि एक बहुत ही लोकप्रिय विधि की विधि है। प्रेक्षण विधि में प्रेक्षक जीव, जिसे मनुष्य तथा पशु दोनों ही सम्मिलित होते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ मनुष्य का ही ऑब्जर्वेशन किया जाता है और पशुओं का ऑब्जर्वेशन नहीं किया जाता है, लेकिन आ, ये ये इसमें ऑब्जर्वेशन मेथड में क्या होता है, दोनों का ही किया जाता है। मनुष्य तथा पशु दोनों को ही सम्मिलित करके उसका हम लोग क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं। देखिए, मनुष्य तथा पशु दो दोनों इसमें सम्मिलित होते हैं। दोनों के के स्वभाव स्वाभाविक रूप से होने वाले व्यवहारों का अध्ययन विशेष परिस्थिति में करते हैं। यह यह स्वाभाविक भी हो सकता है तथा कृत्रिम भी हो सकता है। ये पशुओं का क्या होता है, ये स्वाभाविक भी होता है और कृत्रिम भी, दोनों तरह के विचार होते हैं। बच्चों में आक्रामकता का तथा माँ शिशु माँ शिशु अंतर क्रिया का अध्ययन करने में इस विधि का अक्सर उपयोग किया जाता है। प्रेक्षण का परिस्थिति पर कम से कम नियंत्रण होना तथा उनके द्वारा व्यवहारों का किया गया आत्मनिष्ठ व्याख्या इस विधि की प्रमुख परिसीमाएँ परिसीमाओं में से एक होता है। अब देखिए, माँ माँ बच्चे हैं या बच्चों का जो आक्रामकता है, आक्रामकता मतलब एग्रेसिवनेस, तो यदि बच्चे खेल रहे हैं, कोई भी बच्चा या पशु या कोई कुछ भी जो भी जीव है, प्राणी है, वो यदि अपने स्वाभाविक स्वाभाविक रूप में वो अपना अपना क्रिया कर रहा है तो उसके द्वारा पता चलता है कि व्यक्ति में वो किस तरह का व्यवहार करता है, या वो आक्रामक व्यवहार करता है या प्यार का व्यवहार करता है या साधारण व्यवहार करता है, नॉर्मल व्यवहार करता है। तो उसकी बुद्धि मतलब कि उसको किस तरह का उसमें ये स्वभाव आता है, वो उसका माने ये स्वाभाविक रूप से वो व्यक्ति आक्रामक ही है या वो नॉर्मल एक व्यक्ति है, उसका पता हम लोग इस ऑब्जर्वेशन विधि के द्वारा कर लेते हैं, है ना। तो इसमें दोनों ही दोनों के द्वारा कृत्रिम हो या स्वाभाविक हो, दोनों ही बातों का पता इसमें लग जाता है। अब तीसरा है साक्षात्कार विधि। इस विधि में साक्षात्कारकर्ता अभ्यर्थी के साथ आमने सामने की परिस्थिति में होता है। क्या होता है, साक्षात्कारकर्ता में जो भी अभ्यर्थी होता है और जो वो इस इंटरव्यू ले रहा है, दोनों आमने सामने बैठे होते हैं, मतलब फेस टू फेस रहते हैं। साक्षात्कार कुछ कुछ प्रश्नों को पूछता है और और अभ्यर्थी उन प्रश्नों का उत्तर देता है। दिए गए प्रश्नों के उत्तर के आधार पर अभ्यर्थी के मनोवैज्ञानिक गुणों का मापन किया जाता है। व्यक्ति अभ्यर्थी जो उत्तर देते हैं उसके आधार पर जो पर ये साक्षात्कारकर्ता होते हैं, उसके मनोवैज्ञानिक गुणों का मापन करते रहते हैं। इस विधि का उपयोग एक नैदानिक परामर्श मनोवैज्ञानिक अपने ग्राहक के मनोवैज्ञानिक गुणों के बारे में जानने के लिए तथा एक औद्योगिक संगठना, संगठनात्मक मनोवैज्ञानिक विभिन्न कार्यों के लिए आए उम्मीदवारों से उनके मनोवैज्ञानिक गुणों को मापने के लिए प्राय करते रहते हैं। इसमें क्या होता है कि साक्षात्कार विधि में मतलब कि इंटरव्यू मेथड में क्या होता है कि जो इंटरव्यूअर होते हैं, जो साक्षात्कारकर्ता होते हैं, वो अपने अभ्यर्थी से कुछ प्रश्नों को पूछते हैं। कुछ प्रश्न उसमें देते हैं, कुछ प्रश्नों को पूछते हैं और उसी और, और अभ्यर्थी जो उस उस प्रश्न का जैसा जवाब देता है, जिस तरह का उत्तर देता है, उसके आधार पर वो साक्षात्कार क्या करते हैं, उनके मनोवैज्ञानिक गुणों का मापन करते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यवसाय से संबंधित व्यक्ति हैं, वो अपने व्यवसाय के बारे में अपने ग्राहकों से पूछते हैं, मतलब सॉरी अपने जो उनके पास काम करने वाले हैं उनसे वो पूछते हैं। जो अभ्यर्थी हैं उनसे वो पूछते हैं, उनसे क्या करते हैं, उन, उसके बारे में, व्यवसाय के बारे में पूछते हैं कि उनको किस किस तरह से उनकी जानकारी होती है या क्या काम कर सकते हैं, या इसी तरह से उनसे कुछ बहुत सारी क्वेश्चन उस संबंधित सब्जेक्ट से पूछा जाता है और वो अभ्यर्थी जो उत्तर देते हैं उसी के अनुसार उनके मनोवैज्ञानिक गुणों का मापन करके वो साक्षात्कार करता उनका, उनकी योग्यता को निकालता है। और इसका उपयोग सिर्फ़ व्यवसाय में ही नहीं बल्कि उसमें क्या, कहाँ कहाँ ये औद्योगिक संगठन में भी जितने भी फैक्ट्रीज वगैरह हैं, कंपनीज़ हैं, सब में जॉब के लिए जो व्यक्ति जाते हैं उनका इंटरव्यू होता है और जिस जॉब के लिए जाते हैं उस जॉब से संबंधित उनका इंटरव्यू किया जाता है और इंटरव्यू के द्वारा ही उनको जज किया जाता है कि क्या ये व्यक्ति इस काम के या इस इस जॉब के लायक हैं या नहीं है, वो सही दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, है ना। तो इस तरह का हम लोग साक्षात्कार विधि के द्वारा मतलब इंटरव्यू मेथड के द्वारा मन, मनोवैज्ञानिक गुणों का मापन करते हैं। अब है आपका केस अध्ययन विधि। तो केस अध्ययन विधि में हम देखते हैं कि किस तरह से होता है। इस विधि में मनोवैज्ञानिक विधि, मनोवैज्ञानिक किसी एक व्यक्ति जिसे केस कहा जाता है उसके भूत तथा वर्तमान के व्यवहारों का गहन विश्लेषण करते हैं ताकि उनके प्रमुख मनोवैज्ञानिक गुणों के बारे में आकलन किया जा सके। इस तरह से इस विधि में व्यक्ति के मनोसामाजिक तथा भौतिक वातावरण के संदर्भ में उनके द्वारा दिए गए व्यवहारों का गहन विश्लेषण किया जाता है।
सचमुच में केस अध्ययन विधि में साक्षात्कार, प्रेक्षण, प्रश्नावली तथा मनोवैज्ञानिक परीक्षणों से उत्पन्न जो डाटा होता है, डाटा का ही उपयोग किया जाता है। इस विधि का उपयोग सबसे अधिक नैदानिक मनोविज्ञान में किया जाता है। किसमें किया जाता है? सबसे अधिक इसका नैदानिक मनोविज्ञान में किया जाता है। केस स्टडी मेथड में उस जो भी व्यक्ति होते हैं उनके भूत और वर्तमान दोनों के बारे में, मतलब उनके पास्ट और प्रेजेंट दोनों के बारे में जानकारी रखने के बाद ही उनका अध्ययन किया जाता है और उनके बारे में मनोवैज्ञानिक आंकड़ा लिया जाता है और उनका परीक्षण किया जाता है। अब है आपका नेक्स्ट विधि होता है आत्म प्रतिवेदन विधि, मतलब सेल्फ रिपोर्ट मेथड। और इस विधि में व्यक्ति स्वयं ही अपने बारे में कुछ तथ्यात्मक सूचना या अपने मूल्य, अभिरुचियों, विश्वासों आदि के बारे में सूचना प्रदान करता है। इन सूचनाओं का विश्लेषण करके उनके मनोवैज्ञानिक गुणों के बारे में आकलन किया जाता है। ऐसी सूचनाएँ सामान्यतः प्रश्नावली तथा साक्षात्कार अनुभूति के माध्यम से संग्रहित किया जाता है। किससे किया जाता है? इस साक्षात्कार के द्वारा, प्रश्नावली के द्वारा, इन्हीं सब माध्यमों से उसको हम लोग क्या करते हैं, संग्रहित करते हैं। अब देखिए, अब हमने आपको पांच तरह के विधियों का विधियों के बारे में बताया है, जिससे कि हम लोग मनोवैज्ञानिक परीक्षणों के बारे में हम इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो हम मनोवैज्ञानिक गुणों को मापने के लिए कौन कौन सी विधि का उपयोग किया जाए, इस विधि में हमने आपको पांच विधि बताया। पहला विधि मनोवैज्ञानिक परीक्षण, साइकोलॉजिकल टेस्ट है। दूसरा विधि है ऑब्जर्वेशन मेथड, प्रेक्षण विधि। तीसरा तीसरा विधि है साक्षात्कार विधि, मतलब इंटरव्यू मेथड। चौथा है केस अध्ययन विधि, मतलब केस स्टडी मेथड। और पांचवा है आत्म प्रतिवेदन विधि, मतलब सेल्फ रिपोर्ट मेथड। इन पांचों मेथड को हमने इस क्लास में आपको बताया और आप इस क्लास को देखिए, ये ट्वेल्व क्लास के बच्चों के लिए ये क्लास चल रहा है और आप सभी से ये आग्रह है कि आप लोग इस वीडियो को अच्छे से देखें और समझने का प्रयास करें। और कोई भी दिक्कत हो तो आप हम लोगों से ऑफलाइन क्लास में संपर्क कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।